हेलो दोस्तों गुड मॉनिंग दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटीब चैनल मुनासर तो आज हम पढ़ेंगे क्लास एट का चैप्टर वन राजनितिक विग्यान का अधर राजनितिक विग्यान से चैप्टर वन हम लोग पढ़ेंगे पॉलिटिकल साइंस नागरिक सा का निर्मान क्यों हुआ किसलिए हुआ यह सब चीज हम पढ़ेंगे इसलिए एकदम वेट कीजिए और वेट क्या कीजिए मतलब कि थोड़ा इंजाय कीजिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि तो प्लीज सब्सक्राइब तो जरूर कर देजिए चलिए बाते हम अब पढ़ना शुरू करते हैं क्या आपने कभी अपने विद्याले के बारे में सोचा है आप शायद यही सोच रहे होंगे कि भला इसमें सोचने वाली क्या बात है विद्याले में हम पढ़ने के लिए आते हैं इसमें एक प्रधान अध्यापक एवं कई अध्यापक अध् हैं ये बातें जो शायद आपको साधारन से लगती हो परंत उतनी साधारन है ने क्योंकि किसी भी विद्याले को सुनिश्चित तरीके से चलाने के लिए मतलब एक अच्छे तरीके से चलाने के लिए कुछ काईदे कानून होते हैं बात तो सही है जैसे बच्चों के विद्याले में नमांकन के लिए एक निश्चित उम्र और समय का होना कहने का मतलब है कि बच्चों का विद्याले में नमांकन कराने के लिए एक निश्चित उम्र जिसले सब कुछ हो जाएगा पडोना सबकोर अब बोलना सुरू कर दिया और जब बोलना सुरू कर दिया थे जा के प्लेए स्कूल में लिखवा सकते हैं क्या नहीं कि क हम शरू कर रहे थे पांस साल का अब दून लिखाता था अब दुनिया बहुत ठास्ट हो बच्चा हैं प्लेज़ को होता है तो जाके लिए एकिस सोल बच्चा नियम बना हुआ है को डीर्ट साल का बच्ची बहुत अच्छा बोल रहा है उसको हम नहीं प्लेजे सबस्क्राइब हर एक निष्ट काम होना, बात से है अगर बच्छा पढ़ने में तेश है नर्सरील के यूग को बहुत जल्दी यह तो क्या अब उसको अप्तलों फिप्त का किताब मैट्स पढ़ांती बता दीजेए क्या नहीं हर एक क्लास का पार्ट करम है विसाय के लिए यूगी सिक्षर अब उस विसाय का मैट्स पढ़ाने उम्ण और समय का होना हरे कक्षा का एक निश्च्चत पार्ट करम होना परतें सेक लिए यूंगि सिक्षक सिक्षिकाओं का होना तथा एक प्रधान शिक्षक काहना जिस पर पूर похож गविद्याले को सूचारों रूप से चलाने की थिम्न दारी हो जो प्रधान सिक्षक हो ज मुझे पढ़ाने आता नहीं है मैं स्कूल खोल दिया और मैं चला लूँगा मैं आफिस में बैठ जाओंगा अब टीजर आगे पढ़ाएंगे जो आफिस में बैठेंगे उनके पास ग्यान होना सबसे बड़ा जरूरी है अगर कभी कोई सिक्षक एपसेंट हो जाए तो उनका अगरा करता बहुत बहुत मतलब बहुत इंपोर्टेंट है आगे देखें क्या होता है कि विद्याले के जिन नियमों की तरफ हमने आपका द्यान दिलाया है यह भी कुछ बुनियादी कानून पर आधारीत होते हैं इन बुनियादी कानूनों को दियान में रखकर ही अन्ने नियम और कानून बनाया जाते हैं जैसे सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 तो सिक्षा का अधिकार अधिक नियम कब का है 2009 का है क्या है कब का है 2009 का तो एक बुनियादी कानून है जिसके अधार पर बिद्यालियों के बारे में कई नियम बनाए गये हैं जैसे 6 xem 14 वर्स के लड़के लडकिओ को किसी भी बिद्यालियम परविज देने से माना नहीं किया जासका है। कब से कब तक 6-14 वर्स के बच्चों को मतलब कि लड़के हो या लड़की अगर 6-14 के बीच का है तो किसी विद्याले परवेश देने से मना नहीं किया ज़सका है परतेक 3 किलो मीटर के डाइरे में कख्षा 8 तक की पढ़ाई है तू सरकारी स्कूल का होना आवश्यक है कश्या एक से 5 तक के विद्यालों में छात्र और स्ख्यक्षक का अनुपात 50 ंबत्श होना होता चाहिए नियम है कि 6-14 वर्ज के लड़के लड़कियों को किसी विद्यालवें परवेश देने से मना नहीं कहा रहा लिए दूसरा है कि पर एक सरकारी स्कूल होना जरूरी है यह होना ही चाहिए एक से पांस तक के विद्यालों में छात्र और सिख्षक का नुपात आगे देखे क्या है आप अपने विद्याले में जिननियमों का पालान करते हैं उनकी एक सूची और तयार किजिये उनकी सूची तयार किजिए देखेव में जाते हैं उस सब का इक송न मैं मैं जाता हूँ तो मैं सबसे पहले तो हम लोग घुमते मतलब एक स्कूल में इन किये तो थूरा बहुत घुमेंगे उसका प्रास्थना होगा फिर पहला गंटी होगा पहला गंटी में यह सब आप जानते हैं यह सब आप ही लिखिएगा अगला पॉइंट है कि आपकी सिक्ष प्रास्थना जब जो होता है प्रेयर के पहले आजाएं प्रेयर के समय आजाएं मतलब कि पहले आएं अब यह नहीं कि फर्स्ट टाइम है नो बज़ तो रोज आ रही है दस बज़े अचाहिए तो एक ही पर प्रात्ना होगा एकार बज़ आई उन स्वेटर लेते आई प्राणी पटा लेते हैं ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए अचाहिए अच्छा लोगे सी यारो क्रो क्रो मतलब को होगा चिलाने डवलू भूला ही गए तो यह सब नहीं होना चाहिए जड़ा सूच के बताईए कि आपके विद्याले के परधान अध्यापक को विद्याले चल अगर सब टीचर लोग का टाइम है नौ बज़े आने का तो वह पहले आठ बज़े आजाए आठ बज़े नहीं है तो कमसम सारे आठ बज़े तो जरूर आजाए ताकि वह अपना सारा प्लान तैयार कर ले कि हां भाई मुझे फर्स्ट क्लास में क्या काम करवाना है सेकंड क अब सूचने वाली बात यह है कि जैसे विद्याले को चलाने के लिए इतने सारे नियमों की जरूरत पड़ती है उसी तरह देश को भी चलाने के लिए मुलभूत नियमों की अवश्यक्ता पड़ती है जिसका पालन उस देश में रह रहा है नागरिकों और सरकार दोनों को ही करना पड़ता है इन नियमों का समूह ही समिधान कहलाता है तो कहने के बात यह है कि एक विद्याले को चलाने के लिए बहुत सारे नियम की जरूरत परती है वैसे ही देश को भी चलाने के लिए कुछ मुलभुत नियमों की जरूरत परती है उस नियम का पालन वहां पे रह रहे है नागडिक जो है मतलब उस देश में जो नागडिक रह अलग अलग समुह में चर्चा किजिए आप सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पर जो अपने वर्ग में बैठ जाए अब सब लोग मिलके बैठ के चर्चा किजिए इसके लिए पहले आपको कई स्रोत जैसे अखबार इंटरनेट अपने शिक्षकों से जानकारी गठी करने पड लिए कि शीक्षा का अधिकार अधिनियम् क्या है लिएक उसमें क्या एक आपको मिला इन सब मिला पार कि तब ही चरत कर सकते यृश्चा का अधिकार अधिकार अधिनियम उसको HOW प्र से 10 свое भारतिय सम्मिदान अंग्रेजी हुकूमत के खिलाप लंबे संगर्स और अन्य देशों के समिधानों के अनुभाव का नतिजा है काफी लंबे संगर्स और अन्य देशों के समिधानों के अनुभाव के नतिजा मतलब उन सब का अनुभाव हम लोग पढ़ें पढ़के फिर जो जो एड़ाप्ट करना था उसको अपने समिधान में जोड़ें उस चीज को चला रहे हैं या भिन समु जातियों अलग अलग छे शेत्रों के ज्यानी एवं अनुभावी लोगों की सोच का परिणाम है मतलब यह समिधान केवल यह नहीं बताता है भारतिय समिधान केवल यह नहीं बताता है कि देश की सासन वेवस्था क्या होगी बल्कि यह भी दरसाता है कि हम किस तरह के समाज का निर्मान करना चाहिए बात सही है आप जहां पे रहते हैं वहां पे अगर सरावियों का अड़्ा बना दिजिए तो जो सरावियों आपकी घर क्यों लोग कहता है एक अच्छे समाज में रहना जरूरी है देखिए अगर आप महा मुर्ख हैं महा मुर्ख और मुर्ख होने के बाद आपको कुछ ग्यान नहीं है अगर अच्छे समाज में चले गए ना तो आपका ग्यान एक्टमेटिक अब लगों के साथ रहकर अब बहुत उच्छे इंसान हैं लेकिन आप गलत समाज में चले गए वैसे समाज में चले गए जहां पर अपने माता पिता को वह बच्चे समारते हैं पिटते हैं गाली देते हैं तो आप भी वही चीशी सीखिएगा क्योंकि संगत से गुण होते है यह भी दरसाता है कि हम किस समाज किस तरह के समाज का निर्मान करना चाहते हैं उस समाज में किन आदर्सों की रक्षा की जानी चाहिए कौन से आदर्स है क्या इडियल है उनकी रक्षा कैसे करें समाज में रहने वाले लोगों को कौन कौन से अधिकार प्राप्त होने चाहि साथ ही सबसे एहम बात है कि उन अधिकारों की रक्षा कैसी की जानी चाहिए जिससे सभी का भला हो मतलब जो आपको अधिकार मिले उस अधिकार की रक्षा आप कैसे करें ये सब जानना जरूरी है जिससे क्या हो सभी का भला हो अब कल्पना कीजिए कि आप नहरवाल नमक इलाके में रहते हैं आप चाहते हैं कि यहाँ पर रहने वाले सभी लोग सांतिपुन डंग से रहे और जरूरत परने पर एक दूसरे का सहजोग करें आप यह चाहते हैं यदि उनमें आपसी मतभेद हो तो उसका हल किसी निधारन प्रक्Прक्रिया के माद्यम से निकाला जा सके उनके जगरों के हल करने का कोई खास तरीका हो और सभी लोगों को उनकी योगता करनुसार काम मिले और हर काम के लिए उचित महनताना मिले बात सही है आप जितना पढ़े लिखे हैं जितना आप योग्य हैं उस तरह से आपको काम मिले उस काम का मेहनत आना अच्छा मिले मतमेद होगा ही नहीं अब कोई बच्चा को कलम पकरने नहीं आता है उसी को आफिस वाला काम दिया जो परहा है आट-दस साल उसको दे दियें कि भाई पर लिके क्यों नला साब करेंगे हम अपना दूसरा काम करेंगे तो यह चीज है कि उनकी योग्यता का अनुसार उनको काम मिलना चाहिए और उनका वुचित जो महना ताना है वो भी मिलना चाहिए यदि आप सभी को उपर की दी गई प्रस्ति के अनुसार दिये गए इलाके के लिए कुछ मुलभूत नियम बनाने का कारे दिया जाए तो अगले प्रिष्ट में दी गई बातों को आप कैसे तैक करेंगे भाई अगला प्रिष्ट है उसको देखते हैं अगले प्रिष्ट क दिये गया इसके अनुसार इलाके के लिए कुछ मुलभूत नियम बनाने का कारे देजाए बता मतलब के काम दिये जाए आप नियम बनाई है उसके बारे में अगले प्रिष्ट की दी गई बातों को कैसे तैक करेंगे अच्छा ठीक है अगले प्रिष्ट पर हमाते हैं कानून बनाएंगे पहला चीज दूसा चीज यह तो हो गई कानून बनाने की बात अब यहत्ताय कैसे करेंगे इन कानून को कैसे लागू किया जाएगा या यह पहला क्वेशन था कि दीए गयों देश्यकों को पुड़ा करने के लिए आप नहरवाल इलाकी में आप कौन-कौन बनाएंगे सबसे पहले तो यह आप सोचिये कि आप किस प्रकार कानून को किस लिए बनाएंगे आप चप्टर पढ़े होंगे तो पता होगा नहीं पढ़े हैं तो वीडियो को बैक कीजिए आगे थोड़ा थोड़ा सब पॉज करके पीछे जाई आपको सब मैं बताया हूं इस वीडियो में उसे जरूर कर सुनें तो नहरवाल इलाका जो है उस इलाके में एक सांतिपूर्ण लोग रहे इसके लिए कानून बनना है जरूरत परने पड़ एक दूसरे का लोग वहां का सहजोग करे इसके लिए कानून बनना है तो उसके लिए कानून कैसे बनेगा सबसे पहले यह एक पंचायत होनी चाहिए कि भाई अगर नहरवाल इलाके में जो भी कोई समस्या होगी वो लोग पंचायत में जाके कहेंगे और पंचायत उस समस्याक को सुल जाएगी उसके बाद एक नागरिक समीति होनी चाहिए नागरिक समीति में नागरिक समीति जो है वो क्या करेगी लोगों के आचरन पर नजर रखेगी लोग क्या क्या कर रहे हैं उनका आचरन कैसा इन से रोक लगाएगी उनके उनको दंडित करेगी और उन्हें पुलिस के हवाले कर देगी ताकि लोगों को कई समस्या ना होता क्या कि सराप जब लोग पी लेते हैं तो बीते बीते इतिहास को याद कर लेते हैं सराप पीने अब उनको याद हो जाता है कि हमको फल्टुआ मारा लबड़ुआ मारा चिल्टुआ मारा हम भी मारेंगे फल्टुआ को चिल्टुआ को लबड़ुआ को अब वह बैचरा सराप पीने के जोक में फल्टु लबड़ु चिल्टु सबसे पिटाई कर लता है सबसे जगड़ा कर लता है अभी चाल तीनों के तिनों मिलको उसको प पीजिए आगर खुछ भी नसा कर रहे है और बच्चा वहाँ फ़र चोटा सा बैठा हुआ है तो बच्छा उसको देखेगा बहुत अच्छे से बहुत अच्छे और कौपी कर लेगा नकल कर लेगा वह भी लुका कर पटिए गा मना चिप छीप कर पहले पीएगा चीप पीने तो बच्चों के सामने ना हो बच्चों को यह अनुभाव ना हो कि हमने शराब पिया है चैक कुछ बें दूसरा बात अगर किसी परिवार में कोई दुरघटना हो जाता है दुरघटना होने के बाद एक ऐसी समिति नागरिक समिति होने चाहिए कि वह परिवार उस नागरिक स जहां पर उसके पिदा जी नहीं है इंगर नागरिक समिति सभी लोगों से संदा के रूप में लेगे और उस बच्ची की साध्य हो जाएगी हम तो कहते हैं कि हर बच्ची की शादी में कुछ ना कुछ रही जो करना चाहिए ओके अगला पॉइंट देखते हैं तो यह हम दोनों का जो है यह का मतलब बता दिये उसके बाद कहता है यह तो हो गई कानून बनाने की बात अब के बारे में बताई नागरी समीटिंटी में सभी बैठेंगे आप अपने कानून जो भी बनाया है इस कानून को लागु कर आई तो लागु करना होंच ता डूर्भा आपको बता दिये जाए गार बनें हाथ में कभेया कानून का जो भी फोटो कॉपी है इसको आप ले लिए अपने पास रख लेजे पढ़िए और पढ़के उसको मानिये तो यह सब था अगला पॉइंट देखे क्या है यह थोड़ा से आया है स्टोडी टाइप का उसे स्टोडी को परके मैं दिखा दे रहा है जैसे यह देखे मालिक है साइद क्या कर रहे हैं रामू आज तुम्हारी औरत काम करने नहीं आई रामू साहब क्या कर रहे हैं देखे आज उसकी तबियत बहुत खराब है मालिक तो त तुमने अपनी बेटी मन्नी के कोई नहीं बेजा। घर में बहुत बरतन पढ़े हैं। वो सरला बेहन के घर पढ़ने गई है। रामु कह रहा है बिचरा। नालिक। क्यों फिर यह काम कौन करेगा। जाओ उसे तुरंत बुला कर लिया। एक दिन नहीं पढ़ेगी तो उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। देखिए हर बड़ा इंसान कहता है। यह आगे का मैं दिखा दे रहा हूं। हर बड़ाई इंसान कहता है कि बच्चा को कि एक दिन नहीं पढ़ेगा तो कई काम नहीं बिगड़ जाएगा।शी नहीं पढ़ने से यह काम तो नहीं बिगड़ेगा। लेकिने काम क्रंशक कर रा एक मतलब कि परहाने का मेरी स्पीड फ्रस्ट हो जागा बीच में लॉट ड़ाउन में ऐसा स्थिति आ गया कि सब चीज बंद हो चुकए थे परहाने का आदत भी कम हो गया था मतलब कि उसके बाद में जब भी पढ़ाने जा रहा था था खुद सोचता था कि मैं अच क्या पढ़ाँ ऐसा होता है तो इसलिए बच्चे का पढ़ने का काम है उसमें आप बाधान डालें उसको पढ़ने में help करें बलकि यह देखिए कुछी देर में रामू हा फजब आधया इसलि5 से he अधमी है जहां के पत्णी पेस से कहा कि यह मुनिasis को भेतो नाली के पास मालिक का क्या काम काम कर देगी उसकी पत्नी तेस तरह रहा है पत्नी पढ़ी लिए इसलिए लिए आध गलए कि महलें नो 21 sus ios 6-ब लो भी बाच् attaching करवा यह यह कानून ही नहीं समिधान में नहीं है कि छोटे बच्चों से काम करवाई तो यह चीज अब देखिए क्या करता है उपर दी गई चित्र कथा के अधार पर आगे दीए प्रस्णों के उत्तर खोजी क्वेशन है कि सरला बहन ने सरला बहन ने मुन्नी को काम पर क्यों नहीं आप ना प्राद है होता क्या है कि बच्चों को क्या क्या तैना कि किसी चाय वाले की दुकान पे रग दिए जाते वेचा चाय का कप माजता है आप सोचो कि आपने देश को किस तरह से फकीर बना रहे हो वह बच्चा जिस समय उसका परने का टाइम है तो चाय का बरतंद हो रहा है जब बड़ा होगा तो फढ़ पढ़ताएगा इसलिए बच्र्रा आप दो रोटी कम खाई ये नून रोटी खा लीजें बच्चों को पढ़िए अभे तो गाना बन गया है नून रोटी खाएंगे लेकिन बच्चों को पढ़ाएंगे तो यहीशचीज है कि छोटे बच्चों को हम काम नहीं करवा सकते हैं यह कानूनान अप्राद है पढ़ाई करना तो बच्चों का मौलिक अधिकार है अगर कोई पूछे कि भाई पढ़ाई करना बच्चों को क्या है मौलिक अधिकार है यह अपको सम्मिधान में लिखा हुए सर्ला बहनने मौनु को काम पर क्यों नहीं जाने दिया और्फीheen मैं सबसे पहरे आपको यह बता दूं के छोटे बचे से तो सबसे काम ही नहीं करवाना जाए यह क्या है कानूर जुर्म है यह एकरसे कानूर अपराद है चोटे बचेifier का नहीं अगर आप काम करवा रहा हैं तो यह आप पाप के भागी है जिस बच्चे का पढ़ने का टाइम है खेलने का टाइम है उससे आप काम करवा रहा है यह गलत काम कर रहा है तो छोटे बच्चों से काम करवाना कानूनन अपराध है और उसका जो पढ़ाई करने का बच्चों का करने का मौली कदिकार है पढ़ना ना की काम करना तो बच्चे को पढ़ने के लिए दिकार मिलाया है मौली का दिकार इसलिए वो पढ़े तो उसको आप मना मत कीजिए तो जो सरला है बेहन जो है मुन्नी को काम पर नहीं जाने दी वो कोई गलत काम नहीं की सही काम की है इसलिए सरला बेहन ने काम शुरुआ कर मुनिक को पढ़ाई के लिए भीज दिया आप ये लिख दीजिएगा जो जो मैं बोला हूं उसको आप अच्छे समझ लीजिए और इसी का आप खुद से बना के लिख दीजिए अगला कोशन है अपने घर के बजूर्गों से चर्चा क दीजिए अगला कोशन आपके बिचार से चोटे उम्र में बच्चों को काम पर क्यों नहीं लगाना चाहिए चोटे उम्र के मस्तिस्क होता है जो दिमाग होता है कोई भी चीज अगर वो पढ़ते हैं यह जिस चीज को सीखना चाहते हैं बहुत जल्दी सीख लेते हैं तो थोड़ा बहुत कमाएगा क्या उसी समय नहीं वह पूरा जिन्दगी थोड़ा बहुत कमाएगा उसका भविस्य अंदेकार में चला जाएगा समझ लिजे कि बच्चे का भविस्य अंदेकार में ने गया हमारे भारत का भविस्य अंदेकार में चलाएगा क्योंकि बच्च जो पढ़ाई है वो कर लेगा वो करके अगर अधिक सधिक रुपे कमाएगा तो वो सरकार को भी तो मदद करेगा अपने आज पर उसको मान लिजिए कि दो आदमी को ही रोजगार दे दिया दो महिलाओं को रोजगार दे दिया तो इसे देश का कल्यान हुआ कि नहीं हुआ अगर हम एक छोटे से बच्चे को मजदूर बना के रख देते हैं तो वो मजदूर कलकाम के लिए तरसेगा इधर उदर भटकेगा जो अभी इस्तिती हुई थी कि लोग बिहार से कहा जाते थे दिल्ली और दिल्ली में अचाना करोना काल आया करोना काल आते ही लोग भागन लोग भी हैं तो चाहे वो गरीब कहीं बच्चा क्यों ना हो उसको इंटलीजेंट बनाने में यह हम लोग सहजोग करेंगे अगर मान लिजे कि हमारे पास उस बच्चे को पैसा नहीं है पढ़ने के लिए तो आप कुछ मदद किजे कुछ आसपरोस के उस बच्चे को लोगते हैं और हाँ चैनल पर नहीं है आप सब्सक्राइब नहीं के प्लीज सब्सक्राइब कर दिजे अगला वीडियो फिर हमारा आएगा बहुत चलिए बाबाए गुडबाए